पहली खबर है, उद्योग विभाग के अनुशंसा पर सिवान के चौवन लोगों के बीच रोजगार के लिए चेक के माध्यम से लोन का वितरण किया गया है। शनिवार को चेक वितरण के लिए सिवान के जिला परिषद सभागार में डीएम मुकुल कुमार गुप्ता के अध्यक्षता में PMEGP और पीएमएफएमई की समीक्षा और ऋण वितरण के लिए कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में कुल चौवन लाभुकों के बीच लोन का वितरण किया गया। कुल दो सौ निन्यानवे दशमलव दो नौ लाख राशि का वितरण किया गया। डीएम मुकुल कुमार गुप्ता ने मौके पर मौजूद सभी बैंकों के शाखा प्रबंधकों को संबोधित करते हुए आग्रह किया कि सरकार उद्यम लगाने के लिए लगातार प्रयासरत है, राज्य में अधिक से अधिक रोजगार सृजन हो सके। अगली खबर, छपरा में बालू परिवहन के फर्जी चालान बनाने वाले गिरोह का पर्दाफाश हुआ है। इसमें कुछ लोगों ने फर्जी चालान बनाकर बालू का परिवहन कराया जाता है। पकड़े गए आरोपियों के पास से फर्जी चालान छापने वाले प्रिंटर सहित कई तरह के सामान जब्त किए गए हैं। आरोपियों की गिरफ्तारी मुफस्सिल थाना क्षेत्र के लाल बाजार से हुई है। उसकी पहचान मुफस्सिल थाना क्षेत्र के लाल बाजार निवासी मनीष कुमार और महाराजगंज गांव निवासी संदीप कुमार के रूप में हुई है। दोनों को गिरफ्तार कर जेल भेजने की प्रक्रिया चल रही है। अगली खबर है, सिवान गोपालगंज पुलिस ने हवाला कारोबार का खुलासा किया है। यह कारोबार सऊदी से गोपालगंज और सिवान में संचालित हो रहा था। इस मामले में पुलिस ने पांच लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनके पास से तीन लाख रुपए और छह मोबाइल बरामद हुए। पकड़े गए हवाला कारोबारियों में थावे थाना क्षेत्र के इंदरवा गांव निवासी राजेंद्र शाह के पुत्र विनोद कुमार, सिवान जिले के सराय थाना क्षेत्र के चमड़ा मंडी निवासी मकसद हुसैन, सरवर अली, बड़हरिया थाना क्षेत्र के बहुआरा कादिर गांव निवासी जहांगीर हुसैन तथा बड़हरिया थाना क्षेत्र के बड़ेसरा गांव निवासी हसरत अली अंसारी शामिल है। वहीं इसमें पूछताछ करने के बाद जेल भेज दिया गया है। एसपी ने बताया कि इस संबंध में थाना में एक चार सौ उन्नीस, चार सौ बीस, चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर, एक सौ बीस बी के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। जब्त मोबाइल में इस बात की पुष्टि की गई है कि सऊदी में बैठे हवाला कारोबारी से व्हाट्सएप चैट कॉल से बात हुई है। सीएसपी के जरिए लोगों तक पहुंचाता था रुपया, मिलता था कमीशन। एसपी स्वर्ण प्रभात ने यह भी बताया कि इनमें से एक आरोपी सीएसपी का संचालक करता था। ऐसी सूचना मिल रही है कि एक व्यक्ति के खाते में सऊदी से काफी मात्रा में रुपया आ रहा है। अगली खबर, रेलवे में लैंड फॉर जॉब मामले में Lalu Yadav की मुश्किलें और बढ़ सकती है। इसकी जांच CBI ने तेज कर दी है। इस मामले से जुड़े जो लोग रेलवे में नौकरी कर रहे हैं उनकी भी परेशानी बढ़ने जा रही है। आगे की जांच और पूछताछ के लिए CBI के रडार पर वो लोग आ गए हैं जिन पर आरोप है कि लालू प्रसाद के रेल मंत्री रहते वक्त जमीन देकर उन्होंने रेलवे की सरकारी नौकरी ली। इस मामले में पूर्व मध्य रेलवे के तहत दानापुर डिवीजन में काम करने वाले छह कर्मचारियों को पूछताछ और जांच के लिए दिल्ली तलब किया गया है।
अगली खबर, दरभंगा के युवाओं के रोजगार के लिए जिला प्रशासन की ओर जॉब कैंप का आयोजन किया जाना है। नियोजन पदाधिकारी अवर प्रा-, प्रादेशिक नियोजनालय दरभंगा ने कहा है कि श्रम संसाधन विभाग बिहार सरकार के द्वारा अवर प्रादेशिक नियोजनालय दरभंगा द्वारा 17 अगस्त गुरुवार को रामनगर के संयुक्त श्रम भवन लहेरिया सराय के कार्यालय परिसर में दुर्वासा आयुर्वेद पीवीटी लिमिटेड द्वारा 11 बजे से 3 बजे तक जॉब कैंप का आयोजन किया जाएगा।